प्रिय मित्रों, हम दैनिक श्री रामचरित मानस की कथा अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी मित्रों को हम सुनाते हैं। आज का जो प्रसंग है, राजा दशरथ जी जनकपुर पहुंच चुके हैं। जब भगवान श्री राम ने जाना कि मेरे पिताश्री आए हैं, तो लक्ष्मण सहित जाके और जहाँ पर जनवासा था, जहाँ पर राजा दशरथ जी रुके हुए थे, वहाँ दोनों भाई और विश्वामित्र जी वहाँ गए। भगवान ने अपने पिता का जो आदर सत्कार करना था वो किया। अब कथा आगे की ओर बढ़ाते हैं। राम ही देखी अब बारात जुरानी, अप्रीति की रीति न जाति बखानी। अनिर्प समीप सोहहि सुत चारी, जनु धन धर्मादिक तनुधारी। श्री रामचंद्र जी को देखकर बारात शीतल हुई। राम के वियोग में सबके हृदय में जो आग जल रही थी वह शांत हो गई। प्रीति की रीति का बखान नहीं हो सकता। राजा के पास चारों पुत्र ऐसी शोभा पा रहे हैं मानो अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष शरीर धारण किए हुए हो। अशुतन समेत दशरथ ही देखी, अमुदित नगर नर नारी विसेखी। असुमन बरस सुर हनहि निशाना, अन्ना कनटी नाचहि करी गाना। पुत्रों सहित दशरथ जी को देखकर नगर के स्त्री पुरुष बहुत ही प्रसन्न हो रहे हैं। आकाश में देवता फूलों की वर्षा करके नगाड़े बजा रहे हैं और अप्सराएं गा गा कर नाच कर रही है। शतानंद अरु विप्र सचिव गण, अम्मा गध सुत विदोष बंदी जन। असहित बारात राउशन माना, आय सुमांगी फिरे अगवाना। अगवानी में आए हुए शतानंद जी, अन्य ब्राह्मण मंत्रीगण, मागध सुत विद्वान और भाटों ने बारात सहित राजा दशरथ जी का आदर सत्कार किया। फिर आज्ञा लेकर वे वापस लौटे। प्रथम बारात लगन ते आई, अत्ता ते पुर प्रमोदु अधिकाई। अब ब्रह्मानंदु अलोग सब लही, अब बढ़हु दिवस निशि विधि सन कहीं। बारात लग्न के दिन से पहले आ गई है, इसे जनकपुर में अधिक आनंद छा रहा है। सब लोग ब्रह्मानंद प्राप्त कर रहे हैं और विधाता से मना कर कहते हैं कि दिन रात बढ़ जाए, बड़े हो जाए। राम उसिये शोभा अवधि सुकृत अवधि दो राज, अजह तह पुर जन कहीं अस मिली नर नारी समाज। श्री रामचंद्र जी और सीता जी की सुंदरता की सीमा है और दोनों राजा पुण्य की सीमा है। जहां तहां जनकपुरवासी स्त्री पुरुष के समूह इकट्ठे होकर यही कह रहे हैं कि जनक सुकृत अमूर्ति वैदेही, दशरथ सुकृत राम उधर देही। ऐन सम काहुन शिव अवराधे, काहुन इन समान फल लाधे। जनक जी के सुकृत पुण्य की मूर्ति जानकी जी है और दशरथ जी के सुकृत देह धारण किए हुए श्री राम जी हैं। इन दोनों राजाओं के समान किसी ने शिव जी की आराधना नहीं की और न इनके समान किसी ने फल ही पाए। ऐन सम को अन भयउ जग माही, है नहीं कतहु होने नाही। हम सब सकल असुकृत के राशि, अभय जग जनमि जनकपुरवासी। इनके समान जगत में न कोई हुआ है और न कहीं है, न होने का ही है। हम सब भी संपूर्ण पुण्यों की राशि है जो जगत में जन्म लेकर जनकपुर के निवासी हुए। जिन्ह जानकी राम छवि देखी, अको सुकृति हम सरिस विसेखी। पुनि देखब रघुबीर बियाहू, अलेब भली विधि लोचन लाहू। और जिन्होंने जानकी जी और श्री रामचंद्र जी की छवि देखी है, हमारे सरीखा विशेष पुण्यात्मा कौन होगा। और अब हम श्री रघुनाथ जी का विवाह देखेंगे और भली भांति नेत्रों का लाभ लेंगे। कहीं परस पर आ कोकिल बैनी, यही बियाह बर लाभु सुनैनी। बड़े भाग विधि बात बनाई, अन्नयन अतिथि होई हई दो भाई। कोयल के समान मधुर बोलनी, बोलने वाली स्त्रियां आपस में कहती है कि हे सुंदर नेत्रों वाली, इस विवाह में बड़ा लाभ है। बड़े भाग्य से विधाता ने सब बात बना दी है। ये दोनों भाई हमारे नेत्रों के अतिथि हुआ करेंगे। बारही बार स्नेह बस जनक बोलाउ बसिए, लेन आई बंधु दो कोटि काम कमनीय। जनक जी स्नेह बस बार बार सीता जी को बुलाएंगे और करोड़ों कामदेवों के समान सुंदर दोनों भाई सीता जी को लेने माने विदा कराने आया करेंगे। अब विविध भांति आ होई हही पहुनाई, अप्रिय न काही अस सासुर माई। तब तब राम लखन ही निहारी, अब होई हही सब पुर लोग सुखारी। तब उनकी अनेकों प्रकार से पहुनाई होगी। सखी, ऐसी ससुराल किसे प्यारी न होगी। तब तब हम सब नगरवासी श्री राम लक्ष्मण को देख देख कर सुखी होंगे। सखी जस राम लखन कर जोटा, तैसे भूप संग दुई ढोटा। श्याम गौर सब अंग सुहाए, ते सब कहीं देखी जे आए। हे सखी, जैसा श्री राम लक्ष्मण का जोड़ा है, वैसे ही दो कुमार राजा के साथ और भी है। वे भी एक श्याम और दूसरे गौर बन के है। उनके भी सब अंग बहुत सुंदर है। जो लोग उन्हें देखा है वे सब यही कहते हैं। कहा एक मैं आज निहारे, अजनु बिरंचि निज हाथ सवारे। भरतु राम ही की अनुहारी, सहसा लखी न सकही नर नारी। एक ने कहा कि मैंने आज ही उन्हें देखा है, इतने सुंदर हैं, मानो ब्रह्मा जी ने उन्हें अपने हाथों संवारा है। भरत तो श्री रामचंद्र जी की ही सकल सूरत के हैं, स्त्री पुरुष उन्हें सहसा सहसा पहचान नहीं सकते। लखनु शत्रुधनु एक रूपा, अनख सिखते सब अंग अनुपा। मन भावही अमुख बरनी न जाही, उपमा कहु त्रिभुवन को नाही। लक्ष्मण और शत्रुघ्न दोनों एक रूप के हैं, दोनों के नख से शिखा तक सभी अंग अनुपम है। मन को बड़े अच्छे लगते हैं, पर मुख से उनका वर्णन नहीं हो सकता। उनकी उपमा के योग्य तीनों लोकों में नहीं है।
उपन उपमान कौ कह दास तुलसी कतहु कवि को विद कहे। बल विनय विद्याशील शोभा सिंधु इनसे यही अहै। पुर नारी सकल पसारी अंचल विधि बचन सुनावही। अब्याही हूँ चारि भाई यही पुर हम सुमंगल गावही। दास तुलसी कहता है कि कवि और कोविद कहते हैं कि इनकी उपमा कहीं कोई नहीं है। बल विनय विद्याशील और शोभा के समुद्र इनके समान यही है। जनकपुर की सब स्त्रियाँ आंचल फैलाकर विधाता को यह वचन विनती सुनाती है कि चारों भाइयों का विवाह इसी नगर में हो और हम सब सुंदर मंगल गावे। कहीं परस पर नारी बारी बिलोचन पुलक तना, सखी सब करब पुरारी अपुण्य पयो निधि भूप दो। नेत्रों में प्रेम अश्रु का जल भरकर पुलकित शरीर से स्त्रियाँ आपस में कह रही है कि हे सखी, दोनों राजा पुण्य के समुद्र है, त्रिपुरारी जी सब मनोरथ पूर्ण करेंगे। यही विधि सकल मनोरथ करही, आनंद उमगी उमगी उर भरही। अजे निरपसिए स्वयंवर आए, देखी बंधु सब तीन सुख पाए। इस प्रकार सब मनोरथ कर रही है और हृदय को उमंग उमंग कर उत्साह पूर्वक आनंद से भर रही है। सीता जी के स्वयंवर में जो राजा आए थे उन्होंने भी चारों भाइयों को देखकर सुख पाया है। कहत राम अजसु विशद विशाला, निज निज भवन गए महिपाला। गए बीति कछु दिन यही भाती, अप्रमुदित पुरजन सकल बराती। श्री रामचंद्र जी का निर्मल और महान यश कहते हुए राजा लोग अपने अपने घर गए। इस प्रकार कुछ दिन बीत गए। जनकपुरवासी और बाराती सभी बड़े आनंदित हैं। मंगल मूल लगन दिनु आवा, अहिम ऋतु अगहनु मासु सुहावा। अग्रह तिथि न कथु जोगु बर बारू, लगन शोधि विधि किन्ह विचारू। मंगलों का मूल लगन का दिन आ गया। हेमंत ऋतु और सुहावना अगहन का महीना था। ग्रह तिथि नक्षत्र योग और वार श्रेष्ठ लगन मुहूर्त शोध कर ब्रह्मा जी ने उस पर विचार किया। अब पठे दिन्नी नारद सन सोई, अगनी जनक के गण कन जोई। असुनी सकल अलोगन यह बाता, कहि ज्योतसियाहि विधाता।
और उस लगन पत्रिका को नारद जी के हाथ में जनक जी के यहाँ भेज दिया। जनक जी के ज्योतिषियों ने भी वही गणना कर रखी थी। जब सब लोगों ने यह बात सुनी तब वे कहने लगे कि यहाँ के ज्योतिषी भी ब्रह्मा ही है। अध्ययन धुरी बेला विमला सकल सुमंगल मूल, अभिप्रन कहे विदेह सना जानी सगुन अनुकूल। निर्मल और सभी सुंदर मंगलों की मूल गोधूली की पवित्र बेला आ गई और अनुकूल शकुन होने लगे। यह जानकर ब्राह्मणों ने जनक जी से कहा, क्या कहा कि उपरोहित ही कहे नरनाहा, आ अब विलंब कर कारनु कहा। असतानंद अतव सचिव बोलाए, मंगल सकल साजी सब लाए। तब राजा जनक ने पुरोहित शतानंद जी से कहा कि अब देर का क्या कारण है। तब शतानंद जी ने मंत्रियों को बुलाया, ये सब मंगल का सामान सजा कर ले आए। शंख निशान अपन बहु बाजे, मंगल कलश सगुन शुभ साजे। सुभग सुवासनी गावही गीता, करही वेद धुनि विप्र पुनीता। शंख नगारे ढोल और बहुत से बाजे बजने लगे तथा मंगल कलश और शुभ शकुन की वस्तुएं सजाई गई। सुंदर सुहागिनी स्त्रियां गीत गा रही है और पवित्र ब्राह्मण वेद की ध्वनि कर रहे हैं। अलेन चले असादर यही भाती, गए जहां जनवास बराती। आ कौशल पति कर आ देखी समाजू, आ अति लघु लागति नहीं सुर राजू। सब लोग इस प्रकार आदर पूर्वक बारात को लेने चले और जहां बारातियों का जनवासा था वहां गए। अवधपति दशरथ जी का समाज वैभव देखकर उनको देवराज इंद्र भी बहुत ही तुच्छ लगने लगे। अब भयउ समऊ अवधारिय पाऊ, यह सुनि परा निशान घाऊ। अगुरहि पूछ अकरि कुल विधि राजा, चले संग मुनि साधु समाजा। उन्होंने जाकर विनती की कि समय हो गया, आप पधारिए। यह सुनते ही नगारों पर चोट पड़ी। गुरु वशिष्ठ से पूछकर और कुल की सब रीतियों को करके राजा दशरथ जी मुनियों और साधुओं के समाज को साथ लेकर चले।
अब भाग्य विभव अवधेश कर देखी देव ब्रह्मादि लगे सराहन सह समुख जानि जन्म निजवादि। अवध नरेश दशरथ जी का भाग्य और वैभव देखकर और, और, और अपना जन्म व्यर्थ समझकर ब्रह्मा जी आदि देवता हजारों मुखों से उनकी सराहना करने लगे। असुरन सुमंगल आबसरु जाना, अब सही सुमन बजाई निशाना। शिव ब्रह्मादिक विबुध बरूथा, चढ़े विमान निनाना जूथा। देवगण सुंदर मंगल का अवसर जानकर नगाड़े बजा बजा कर फूल बरसाते हैं। शिव जी, ब्रह्मा जी आदि देव वृंद यूथ टोलियां बना बना कर विमानों पर चढ़े। अब प्रेम पुलक अतन हृदय उछाऊं, चले बिलोकन राम विवाहूं। देखी जनक पुरु असुर अनुरागे, निज निज लोक सब ही लघु लागे। और प्रेम से पुलकित शरीर हो तथा हृदय में उत्साह भरकर श्री रामचंद्र जी का विवाह देखने चले। जनकपुर को देखकर देवता इतने अनुरक्त हो गए कि उन सबको अपने अपने लोक बहुत तुच्छ लगने लगे। अचित वही चकित अविचित्र बिताना, रचना सकल लौकिक नाना। नगर नारी अनर रूप निधाना, असुधर सुधर सम सुशील सुजाना। विचित्र मंडप को तथा नाना प्रकार की सब अलौकिक रचनाओं को वे चकित होकर देख रहे हैं। नगर के स्त्री पुरुष रूप के भंडार सुघर श्रेष्ठ धर्मात्मा सुशील और सुजान है। अति नहीं देखी सब सुर सुर नारी, अभय नखत जनु विधु जियारी। अविधि भयउ आचरजु विसेखी, निज करनी कछु कतहु न देखी। उन्हें देखकर सब देवता और देवांगना ऐसे प्रभावहीन हो गए जैसे चंद्रमा के उजियाले में तारागण फीके पड़ जाते हैं। ब्रह्मा जी को विशेष आश्चर्य हुआ क्योंकि वहां उन्होंने अपनी कोई करनी तो कहीं देखी ही नहीं। शिव समुझाए देव सब जनिया चरज बुलाव, हृदय विचारहु धीर धरी, सिय रघुबीर बियाहु। तब शिव जी ने सब देवताओं को समझाया कि तुम लोग आश्चर्य में मत भूलो, हृदय में धीरज धरकर विचार तो करो कि यह भगवान की महिमामयी निज शक्ति श्री सीता जी का और अखिल ब्रह्मांडों के परमेश्वर साक्षात भगवान श्री रामचंद्र जी का विवाह है। अजिन कर नाम लेत जगमाही, सकल अमंगल मूल नसाही। अकर तल होहि पदारथ चारी, तेई सिय राम कहे कामारी। जिनका नाम लेते ही जगत में सारे अमंगलों की जड़ कट जाती है और चारों पदार्थ माने अर्थ, धर्म और काम और मोक्ष मुट्ठी में आ जाते हैं। ये वही जगत के माता पिता श्री सीताराम जी हैं। काम के शत्रु शिव जी ने ऐसा कहा। यही विधि शंभु असुरन समुझावा, अपुनि आगे बर बसह चलावा। आ देवन देखे दशरथु जाता, आ महामोद मन पुलकित गाता। इस प्रकार शिव जी ने देवताओं को समझाया और फिर अपने श्रेष्ठ बैल नंदीश्वर को आगे बढ़ाया। देवताओं ने देखा कि दशरथ जी मन में बड़े ही प्रसन्न और शरीर से पुलकित हुए चले जा रहे हैं। असाधु समाज असंग मही देवा, अजनु तनु धरे करहि सुख सेवा। असोहत साथ सुभग सुत चारी, अजनु अपबरग सकल तनुधारी। उनके साथ परम हर्षयुक्त साधु और ब्राह्मणों की मंडली ऐसे, ऐसी शोभा दे रही है मानो समस्त सुख शरीर धारण करके उनकी सेवा कर रहे हो। चारों सुंदर पुत्र साथ में ऐसे सुशोभित हो रहे हैं मानो संपूर्ण मोक्ष सालोक के सामीप्य सारूप्य सायुज्य शरीर धारण किए हुए हो। अमर कत कनक अबरन बर जोरी, देखी सुरन भय प्रीति न थोरी। अपुनि राम ही अबिलोकी ही हरसे, अनिर्पहि सराहि सुमन तिन बरसे। मरकत मणि और सुवर्ण के रंग की सुंदर जोड़ियों को देखकर देवताओं को कम प्रीति नहीं हुई, अर्थात बहुत ही प्रीति हुई। फिर, फिर श्री रामचंद्र जी को देखकर वे हृदय में अत्यंत हर्षित हुए और राजा की सराहना करके उन्होंने फूल बरसाए। राम रूप नख सिख सुभगा बारही बार निहारी। अपुलक गात लोचन सजल उमा समेत पुरारी। नख से शिखा तक श्री रामचंद्र जी के सुंदर रूप को बार बार देखते हुए पार्वती जी सहित श्री शिव जी का शरीर पुलकित हो गया और उनके नेत्र प्रेमाश्रुओं के जल से भर गए। के की कंठ अदुति श्यामल अंगा, अतरित विनिंदक बसन सुरंगा, अब्याह विभूषण विविध बनाए, अमंगल सब सब भांति सुहाए। राम जी का मोर के कंठ सी कांति वाला श्याम शरीर है, बिजली का अत्यंत निरादर करने वाला प्रकाश में सुंदर पीत रंग के वस्त्र हैं, सब मंगल रूप और सब प्रकार से सुंदर भांति भांति के विवाह के आभूषण शरीर पर सजाए हुए हैं। शरद विमल विधु अबदनु सुहावन, नयन नवल राजीव लजावन, सकल अलौकिक सुंदरताई, कही न जाई मन ही मन भाई। उनका सुंदर मुख शरत रूपी चंद्रमा के समान निर्मल और मनोहर नेत्र नवीन कमल को लजाने वाले हैं। सारी सुंदरताएं जो है अलौकिक है, माया की बनी नहीं है, दिव्य सच्चिदानंदमयी है, वह कहीं नहीं जा सकती, मन ही मन बहुत प्रिय लगती है। अब बंधु मनोहर असोहि संगा, अजात नचावत चपल तुरंगा, राज कुंवर बर बाज देखावही, अब वंश प्रशंसक बिरिद सुनावही। साथ में मनोहर भाई शोभित हैं जो चंचल घोड़ों को नचाते हुए चले जा रहे हैं, राजकुमार श्रेष्ठ घोड़ों को दिखला रहे हैं और वंश की प्रशंसा करने वाले मागध भाट बिरुदावली सुना रहे हैं। अजही तुरंग पर राम विराजे, अगति बिलोकी खगनायक लाजे, कही न जाई सब भांति सुहावा, अबाजी बेसुजनु काम बनावा। जिस घोड़े पर श्री राम जी विराजमान हैं उसकी तेज चाल देखकर गरुड़ भी लजा जाते हैं, उसका वर्णन नहीं हो सकता, वह सब प्रकार से सुंदर है, मानो कामदेव ने ही घोड़े का वेश धारण कर लिया हो। जनुबाजी बेसु बनाई मन सिजु राम हित अति सोहई, आपने बैबल रूप गुण गति सकल भुवन विमोहई।
जगमगत जीनु जराब ज्योति सुमोती मणि मानिक लगे, किंकनी ललाम लगाम ललित बिलोकी सुर नर मुनि ठगे। मानो श्री रामचंद्र जी के लिए कामदेव घोड़े का वेश बनाकर अत्यंत शोभित हो रहा है। वह अपनी अवस्था, बल, रूप, गुण और चाल से समस्त लोगों को मोहित कर रहा है। सुंदर मोती, मणि और मानिक लगी हुई है। जराऊ जीन ज्योति से जगमगा रहा है। उसकी सुंदर घुंघरू लगी ललित लगाम को देखकर देवता, मनुष्य और मुनि सभी ठगे जाते हैं। प्रभु मन सही लय लीन मनु, चलत बाजी छवि पाओ, अभूषित उर गण तरित धनु, जनु बर बर ही नचाओ। प्रभु की इच्छा में अपने मन को लीन किए चलता हुआ वह घोड़ा बड़ी शोभा पा रहा है। मानो तारागण तथा बिजली से अलंकृत मेघ सुंदर मोर को नचा रहा हो। अजही बर बाजी आ रामु असवारा, अते सारदऊ न बरन पारा। असंकरु राम रूप अनुरागे, नयन पंचदश अति प्रिय लागे। जिस श्रेष्ठ घोड़े पर श्री रामचंद्र जी सवार हैं, उसका वर्णन सरस्वती जी भी नहीं कर सकती। शंकर जी श्री रामचंद्र जी के रूप में ऐसे अनुरक्त हुए कि उन्हें अपने पंद्रह नेत्र इस समय बहुत ही प्यारे लगने लगे। हरिहित सहित राम जब जोहे, रमा समेत रमापति मोहे। अनिरखी राम छवि विधि हरषाने, आठ नयन जानी पछिताने। भगवान विष्णु ने जब प्रेम सहित श्री राम को देखा, तब वे रमणीता की मूर्ति श्री लक्ष्मी के पति श्री लक्ष्मी जी सहित मोहित हो गए। श्री रामचंद्र जी की शोभा देखकर ब्रह्मा जी बड़े प्रसन्न हुए पर अपने आठ ही नेत्र जानकर पछताने लगे। असुर सेनप और बहुत उछाहू, अविधि ते देव लोचन लाहू। राम ही चितव सुरेश सुजाना, गौतम श्राप परम हित माना। देवताओं के सेनापति स्वामी कार्तिक के हृदय में बड़ा उत्साह है, क्योंकि वे ब्रह्मा जी से डेढ़े अर्थात बारह नेत्रों से राम दर्शन का सुंदर लाभ उठा रहे हैं। सुजान इंद्र अपने हजार नेत्रों से श्री रामचंद्र जी को देख रहे हैं और गौतम जी के साप को अपने लिए परम हितकर मान रहे हैं। अदेव सकल असुरपति ही सियाही, आज पुरंदर सम को नाही। अमुदित देवगण राम ही देखी, नृप समाज दुहु हरसु विसेखी। सभी देवता देवराज इंद्र से ईर्ष्या कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आज इंद्र के समान भाग्यवान दूसरा कोई नहीं है। श्री रामचंद्र जी को देखकर देवगण प्रसन्न है और दोनों राजाओं के समाज में विशेष हर्ष छा रहा है। अति हरसु राज समाज दुहु दिशि दुदुम्भि बाजहि घनी, बरसहि सुमन सुर हरसि कही जय जय जयति जय रघुकुल मनी। यही भांति जानी बरात आवत बाजने बहु बाजही, रानी सुवासनी बोली परछनी हेतु मंगल साजही। दोनों ओर से राज समाज में अत्यंत हर्ष है और बड़े जोर से नगाड़े बज रहे हैं। देवता प्रसन्न होकर और रघुकुलमणि श्री राम की जय हो जय हो जय हो कहकर फूल बरसा रहे हैं। इस प्रकार बारात को आती हुई जानकर बहुत प्रकार के बाजे बजने लगे और रानी सुहागनी स्त्रियों को बुलाकर परछन के लिए मंगल द्रव्य सजाने लगी। सजी आरती अनेक विधि मंगल सकल सवारी, चलित मुदित परिछनि करन गजगामनी बर नारी। अनेक प्रकार से आरती सजकर और समस्त मंगल द्रव्यों को यथा योग्य सजाकर गजगामिनी उत्तम स्त्री आनंद पूर्वक परीक्षण के लिए चली। विधु बदनी सब सब मृगलोचनी, सब निजतन छवि रति मधुमोचनी। पहिरे बरन बरन बर चीरा, सकल विभूषण सजे शरीरा। सभी स्त्रियां चंद्रमुखी चंद्रमा के समान मुख वाली और सभी मृगलोचनी हरिण की सी आंखों वाली है और सभी अपने शरीर की शोभा से रति के गर्व को छुड़ाने वाली है। रंग रंग की सुंदर साड़ियां पहने हैं और शरीर पर सब आभूषण सजे हुए हैं। सकल सुमंगल अंग बनाए, अकरही गान कल कंठी लजाए। अकंकन किंकिन अनूपुर बाजही, अचाली बिलो की काम गजला जही। समस्त अंगों को सुंदर मंगल पदार्थों से सजाए हुए वे कोयल को भी लजाती हुई मधुर स्वर से गान कर रही है। कंगन, करधनी और नुपुर बज रहे हैं। स्त्रियों की चाल देखकर कामदेव के हाथी भी लजा जाते हैं। अब बाजही बाजने अविविध प्रकारा, अन्न अरुनगर सुमंगल चारा। सची शारदा रमा भवानी, अजे सुरति सुचि सहज सयानी। अनेक प्रकारों के बाजे बज रहे हैं। आकाश और नगर दोनों स्थानों में सुंदर मंगलाचार हो रहे हैं। सची माने इंद्राणी, सरस्वती, लक्ष्मी, पार्वती और जो स्वभाव से ही पवित्र और सयानी देवांगनाएँ थी। कपट नारी अबर बेस बनाई, अब मिली सकल रनिवास ही जाई। अकरही गान अकल मंगलवानी, अहरस विवश सब काहू न जानी। वे सब कपट से सुंदर स्त्री का वेश बनाकर निवास में जा मिली और मनोहर वाणी से मंगल गान करने लगी। सब कोई हर्ष के विशेष बस बस थे, अतः किसी ने उन्हें पहचाना नहीं। आको जान के ही आनंद बस सब ब्रह्म बर परिछन चली। कलगान मधुर निशान बरसहि सुमन सुर शोभा भली। आनंद कंदु बिलोकी दुलहु सकल ही हर्षित भई। अम्भोज अम्बक अम्बु उमगि सुअंग पुलकावली चई। कौन किसे जाने पहचाने, आनंद के बस हुई, सब दूल्हा बने हुए ब्रह्म का परछन करने चली। मनोहर गान हो रहा है, मधुर मधुर नगारे बज रहे हैं और देवता फूल बरसा रहे हैं। बड़ी अच्छी शोभा है। आनंद कंदुल्हा को देखकर सब स्त्रियाँ हृदय में हर्षित हुई। उनके कमल सरी के नेत्रों में प्रेमाश्रुओं का जल उमड़ आया और सुंदर अंगों में पुलकावली छा गई। जो सुख भासिय मातु मन देखी राम बरबेश, असो न सकहि कही कलप सत सहस शारदा शेषु। श्री रामचंद्र जी का बरवेश देखकर सीता जी की माता सुनैना जी के मन में जो सुख हुआ, उसे हज़ारों सरस्वती और शेष जी सौ कल्पों में भी नहीं कह सकते, अथवा लाखों सरस्वती और शेष लाखों कल्पों में भी नहीं कह सकते। तो बोलिए जय सिया राम, जय जय हनुमान, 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 जय सिया राम, जय जय हनुमान। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो, हर हर महादेव।